अब बहुत सारे लोगों को यह प्रॉब्लम होता है कि वह एक डिजाइन बहुत अच्छा एक डिजाइन बना लेते हैं बट जब फॉंट सेलेक्शन की बारी आती है तब वह उस डिजाइन की एक कर देते हैं तो वह अवाइड करने के लिए हमें दो रूल्स है या दो की फैक हमें कोई भी फॉंट सेलेक्शन करने से पहले यह चीज देखनी है कि क्या वह फॉंट इजली रीडेबल है या नहीं एक ही ग्लांस में या ऐसा कोई फॉंट जो काफी कम टाइम ले उसे रीड करने के लिए यह देखना बहुत ही जादा इंपॉर्टन है जब आप फॉंट की फीलिंग दे रहा है या नहीं फॉर एक्जामपल मान लीजिए हमें एक हॉरर मुवी का पोश्टर बना रहे है अब उसमें मैं बहुत क्यूट सा कर्सिव या स्क्रिप्ट फॉंट ले लूँगा तो क्या वो अच्छा दिखेगा क्या वो फीलिंग करेगा वेल नहीं करे तो हमें उस टाइब का स्पेसेफिक हॉरर या एक सस्पेंस मूड क्रियेट करने के लिए उसी टाइब का एक रगट फॉंड लेना पड़ेगा जो उस थीम के साथ प्रॉपली बैठेगा और पूरे डिजाइन के साथ अच्छे से ब्लेंड हो तो यह जो दो की फैक्टर्स ह वो आपको हमेशा ध्यान रखने हैं कोई भी फॉंट सेलेक्शन करने से पहले सो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूंगा 12 ऐसे फ्री फॉंट और हम लोग देखेंगे कि क्यों यह फॉंट बहुत जाद अच्छे है कोई भी डिजाइन में फिट बैटने के ल तो इसी के साथ चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं जो सबसे पहला फॉंट है जो मैं आपको सजेश्ट करना चाहता हूँ वो है ये इस अबरिल फैट फेस ये फॉंट में बहुत ही जादा टाइम से खुद यूज़ कर रहा हूँ फ्री फॉंट है और सबसे बेस्ट चीज मुझे इस फॉंट की ये लगती है कि किस तरीकी इसे ये बोल्ड है बट अधी सेम टाइम काफी एक एलिगेंट सा लुक भी देता है स्पेशिल अगर आप एक फैशन पोस्टर या ऐसा कुछ टाइप के एलिगेंट लुक पाना चाहते हो बट फिर भी एक बोल्ड प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हो जहां पर आप चाहते हो आपका व्यूवर का जो फोकस है वो फॉन पर जाए या टाइप फेस पर जाए तो ये उस चीज के लिए बहुत ही बहतरीन फॉन है नेक्स जो फॉन है वो है अकीरा एक्सपांडड़ वन आफ दी बेस्ट फॉन अगें इस फॉन की मुझे ये लगती है कि ये जिस तरीकी से एक विद में काफी लंबा फॉन है तो एक काफी बोल्ड स्टेटमेंट अगें ये क्रिएट करता है और मैं खुद इस फॉन को काफी जादा टाइम से यूज कर रहा हूँ ऐसे टाइब की बहुत अलग-अलग फॉन्ट भी है जैसे मैं जैसे मॉनिमल एक्स्टेंडेड हो गया इंटेग्रिल हो गया जो अगें वन आफ मैं फेवरिट फॉन्ट है जिसे मैंने पिछली वीडियो में भी कवर किया था तो वोन एक पेट फॉन्ट है यह एक फ्री फॉन्ट है तो कह सकते हो कि यह एक अल्टेनेटिव है उस इंटेग्रिल का बट यह थोड़ा सा जादा विद में थोड़ा जादा बड़ा है बट डिकने में बहुत ही बिस्ता अब बेबस न्यू हो गया है और मुझे personally काफी जादा पसंद है तो मैंने इसलिए इसको इस list में add किया है again मैंने इसलिए अपने काफी सारे design में खुद use भी किया है इसकी best चीज जो मुझे लगती है कि आप लोग देख सकते हो कि ये लंबा भी है but at the same time जो properties है जैसे E हो गया, B हो गया जो spacing है हर एक alphabet की वो बहुत अच्छे से arranged है क्या होता है कभी-कभी fonts में कोई-कोई alphabet की spacing जो है वो काफी लंबी हो जाती है तो इस तरी इसी वज़े से वो font जो है काफी balance नहीं लगता वो चीज इस font में नहीं है इसलिए मुझे यह काफी जाधा पसंद है next font जो है, वो है calvier यह एक बहुती interesting font है अगर आप लोग एक stylish सा look चाते हो आपके design में, जैसे कि for example यहाँ पर आप दे सकते हो, कि जैसे जो A है महाँ पे, बीच की जो line होती है A की वो नहीं है, जो E है उसमें एक dash है, तो वो एक काफी unique मुझे लगता है इस font का, और दिखने में भी काफी जाधा bold है, और अच्छा दिखता है next font again, grifter, यह font और akira expanded, kind of similar है, बट इस font की best चीज यह है कि, यह जो हर एक जो letter है, वो काफी square shape में है akira expanded जो था, वो थोड़ा जाधा पसंद है, and yes, इसलिए मैंने इसको इस list में add किया है जो next font है यह है go bold, मुझे अगर आप लोग जानते हो अच्छे से तो मुझे आपको पता होगा कि ऐसे लंबे fonts मुझे काफी जाधा पसंद है और आगे list में भी ऐसे और fonts है go bold, बेबस जैसा ही है, but बेबस की तरह नहीं भी है क्योंकि यह तोड़ा जाधा लंबा है और जो width है, उसकी कम है as compared to बेबस, but डिखने में यह काफी bold font है, जैसे का इसका नाम कहता है go bold, then go bold जो next font है, वो है Gotham यह font actually मैं देखा जाए, तो एक paid font है, but आप personal use के लिए इसे free में use कर सकते हो और actually मैं इसे काफी time से use कर रहा हूँ पहले Helvetica use करने से पहले मैं इसे काफी जादा use करता था तो यह एक again, Helvetica का alternative font आप इसे बोल सकते हो जो next font है, यह one of my favorite font है जो की है Nexa यह बहुत ही जादा stylish font है कह सकते हो की April fatface और Helvetica का mixture है जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर बहुती sleek look है हर एक alphabet में यहाँ पर obviously, मैंने हर एक alphabet यहाँ पर type किया हुआ है, तो देख सकते हो जैसे कि यह G हो गया फिर यह J हो गया, काफी अच्छा दिख रहा है, ऐस हो गया मुझे यह possibly काफी जादा पसंद है काफी sleek और एक powerful look यह देता है, तो वो एक चीज मुझे इस font की बहुत जादा पसंद है next जो font है, again लंबे लंबे fonts, the gold dense font, यह बहुती जादा एक लंबा font है, इसे में इतना जादा यूज नहीं करता, बट दिखने में यह बहुत जादा cool है, और पहले-पहले में इसे काफी जादा use करता था अपने designs में, तो मैंने इसे mention किया हुआ है क्योंकि again यह free है जो next font है, यह मुझे हाली में पता चला था, इस font के बारे में जो कि है hack name vector जैसे कि आप लोग देख सकते हो, best चीज इस font की यह है कि यह एक brush stroke सा effect देता है, जो कि मुझे काफी एक cool लगा, अगर आप लोग vlogs बनाते हो, या cinematic videos बनाते हो, तो उसके title animation के लिए, या उसके thumbnails के लिए भी आप इस font को use कर सकते हो बहुत ही ज़ादा अच्छा दिखेगा at the same time, यह जैसे कि आप देख सकते हो कि जब भी हम कोई brush stroke सा font यूज करते हो, या तो cursive होते है या उनका जो brush stroke है, वो ज़ादा intense होता है, बट यह मुझे एक काफी balanced font लगा, तो इसलिए मैंने इसे mention किया है, और मैंने खुद ने अपने काफी सारे designs में इसे use किया है, जो next font है, यह है sugar pro, यह जब मुझे इस font के बारे में पता चला था, तब मैं इसे बहुत ही ज़ादा use करता था, almost overuse कर लिया था, मेरे हर एक template के लिए, और design के लिए तो यह मुझे काफी पहले मैं use करता था, इस font को, बट अभी मुझे यह font इतना ज़ादा useful नहीं लगता, क्योंकि अब मैं ज़ादा go bold और बेबस use करता हूँ, बेबस और go bold मेरे go to favorite font है, जब मुझे lambi type के fonts यूज करने हो, कोई design में यह मैं पहले use करता था, बट यह भी इसका एक चीज जो मुझे सबसे ज़ादा पसंद है, वो है इसका जो uppercase और lowercase है, यह दोनों ही बहुत ही stylish है, जैसे कि stylish है, PB काफी अलग है, तो इसका जो lower case है, surprisingly वो बहुत ज़ादा cool दिखता है, upper case मुझे personally इतना ज़ादा पसंद नहीं है, और again यह free है, पता नहीं मैं free free क्यों mention करना हूँ, सभी fonts free है, Unisans, Unisans भी एक ऐसा font है, जो मैं पहले बहुत ज़ादा यूज़ करता था, जब मुझे Helvetica और Poppins, ये दो fonts के बारे में पता नहीं था, उससे पहले मैं इस font को काफी ज़ादा यूज़ करता था, especially इसका जो A है, वो मुझे काफी ज़ादा पसंद था, और S भी, क्योंकि ये काफी sharp look देते हैं, और N में आप लोग देख सकते हो, ये किस तरीके से हमें एक slice जैसे cut मिल रहा है, वो भी काफी cool look देता है, और इसका जो lower case है, वो भी काफी interesting है, जैसे कि आप देख सकते हो, G, Y हो गया, L हो गया, A हो गया, काफी एक unique look मुझे personally लगता है, तो इससे में पहले काफी use करता था, अभी इतना जादा use नहीं करता, बट अभी भी ये काफी एक अच्छा font है, and that's it, ये थी मेरी top 10, 12 fonts की list इस particular year के लिए, जो completely free है, अब ऐसे पहुत सारे fonts हैं, जो बहुत जादा पसंद है मुझे इन fonts के अलावा, but वो मैंने mention इस लिए नहीं किये है, क्योंकि वो paid है, fonts तो that's that, and I hope आप लोग को ये लिस्ट पसंद आई होगी, again, अगर आप लोग इससे download करना चाते हो, तो मैंने links दे दिये है, description में, जहां पर जाके आप लोग उसे download कर सकते हो, और यूज कर सकते हो अपने products के अंदर, तो आज के लिए इतना ही दोस्तो, I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी तो please subscribe जरूर करना, और comment करके मुझे बताओ कि आपका favorite font कौन सा है, क्या वो इस list में था, या अगर कोई दूसरा font है, तो उसके बारे में भी आप मुझे बता सकते हो, comments में, तो इसी के साथ मैं आप लोग उसे मिलूँगा अगली वीडियो में और हाँ जाने से पहले मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर follow करना, हमने अभी 100,000 follows complete कि है इंस्टाग्राम पे, which is pretty amazing और मेरी थोड़ी सास फूल रही है कि मुझे थोड़ा सा जुखाम है, तो I'm sorry for that and yeah, मैं आप लोग से मिलूँगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए, take care and always stay raw, stay creative peace out